प्रिय विद्यार्थी मित्रों, आज हम हिंदी की पाठ्य पुस्तिका सुगम भारती में से दूसरी इकाई का पाठ क्रमांक तीन खिचड़ी का अध्ययन करेंगे। एक बार बादशाह अकबर ने घोषणा की, जो कोई ठंड में रात भर महल के निकट तालाब के पानी में खड़ा रहेगा उसे इनाम दिया जाएगा। घोषणा सुनकर बहादुर नाम के एक आदमी ने ठंड में रात भर तालाब में खड़े रहने का कारनामा कर दिखाया। बादशाह ने जानना चाहा कि इतनी ठंड में वो पानी में कैसे खड़ा रहा। बहादुर ने आदर से कहा, बादशाह सलामत, मैं रात भर आपके महल के सामने जलते दीपक देखता रहा। बादशाह को लगा कि महल के जलते दीपों से उसे गर्मी मिली है, अतः उन्होंने उस आदमी को इनाम नहीं दिया। दूसरे दिन दरबार में बीरबल के न दिखने पर बादशाह ने एक सेवक को उनके घर भेजा। सेवक ने आकर बताया, जहाँपनाह, बीरबल खिचड़ी पका रहे हैं। दूसरे दिन भी बादशाह को वही जवाब मिला। तब बादशाह स्वयं बीरबल के घर पहुँचे। बीरबल ने बांस गाड़कर आंच से काफ़ी ऊंचाई पर हड्डियां टांग कर उसमें खिचड़ी पकाने के लिए रखी थी। बादशाह अकबर ने पूछा, बीरबल, खिचड़ी की हड्डियां इतनी ऊपर लटकाई है, वहां तक आंच कैसे पहुंचेंगी? बीरबल ने कहा, जब महल के सामने वाले दीपों की गर्मी बहादुर को मिल सकती है तो इस आंच पर मेरी खिचड़ी भी पक सकती है। बादशाह समझ गए, वे मुस्कुरा उठे। दूसरे दिन उन्होंने बहादुर को बुलाकर इनाम दिया। इस तरह बीरबल ने बहादुर के साथ हुए अन्याय को दूर करवाया।